चार पढ़े लिखे मूर्ख पंचतंत्र की कहानी। किसी नगर में चार ब्राह्मण रहते थे। विद्या प्राप्ति के लिए वे चारों कान्यकुब्ज गए, जहां उन्होंने बारह वर्षों तक शास्त्रों का अध्ययन किया। बारह वर्ष में वे शास्त्र में तो पारंगत हो गए, परंतु व्यवहारिक बुद्धि का उनमें अभाव ही रहा। शास्त्र में पारंगत हो जाने के उपरांत उन्होंने अपने नगर लौट जाने का निश्चय किया। उन्हें विश्वास था कि अपने नगर में वे शास्त्र ज्ञान के बल पर धन उपार्जन कर पाएंगे। वे पैदल अपने नगर के लिए निकल पड़े। चलते चलते मार्ग में एक दोराहे आया। दोराहा देख वे दुविधा में पड़ गए। उन्हें समझ नहीं आया कि आगे किस मार्ग का चुनाव करें और वे वहीं खड़े रह गए। कुछ देर पश्चात उस दोराहे से एक वैश्य बालक की शवयात्रा निकली। उसमें कई महाजन भी शामिल थे। महाजनों को देख एक ब्राह्मण को शास्त्र में लिखी यह बात याद आ गई, महाजनों येन गतः स पंथाः, अर्थात जिस मार्ग पर महाजन जाएं वही मार्ग है। वह अन्य ब्राह्मणों से बोला, चलो इन महाजनों के पीछे चलो। चारों शवयात्रा में शामिल हो गए और महाजनों के पीछे पीछे शमशान घाट पहुंच गए। शमशान घाट में एक गधा खड़ा हुआ था। गधे को देखकर दूसरे ब्राह्मण को याद आया, राजद्वारे श्मशाने च यस्तिष्ठति स बांधव, अर्थात राजद्वार और शमशान में जो खड़ा हो वह बंधु या भाई है। वह अन्य ब्राह्मणों से बोला, शमशान घाट में खड़ा ये गधा भाई सदृश है। ये सुनकर सब गधे से लिपट गए और उसे पुचकारने लगे। उसी समय उन्हें एक ऊंट तीव्र गति से उस ओर आता दिखाई पड़ा। उसे देख तीसरे ब्राह्मण को याद आया, धर्मस्य त्वरिता गतिः, अर्थात धर्म की गति में बड़ा वेग होता है। उसने सबको बताया, तीव्र वेग से आने वाली वस्तु धर्म होती है, अतः यह ऊंट अवश्य धर्म है। तभी चौथे ब्राह्मण को याद आया, इष्टम धर्मेण योजित, अर्थात धर्म का संयोग इष्ट से कराना चाहिए। उनकी दृष्टि में गधा इष्ट था और ऊंट धर्म। उन्होंने दोनों का मेल कराने का निश्चय किया और ऊंट को पकड़कर उसके गले में गधा बांध दिया। वह गधा एक धोबी का था। जब उस तक समाचार पहुंचा कि कुछ लोगों ने उसके गधे को एक ऊंट के गले में बांध दिया गया है, तो वह लाठी लेकर आया और उन चार मूर्खों को मारने के लिए उनके पीछे दौड़ा। चारों किसी तरह जान बचाकर वहां से भागे। भागते भागते वे एक नदी के किनारे पहुंचे।
उसमें पलाश का एक पत्ता तैर रहा था। उसे देख पहले ब्राह्मण को याद आया, आगमिष्यति यत्पत्रं तदस्मांस्तारयिष्यति अर्थात जो पत्ता तैरता हुआ आएगा वही हमारा उद्धार करेगा। वह चिल्लाया, यह तैरता हुआ पत्ता हमें नदी पार करा देगा, और उस पत्ते पर कूद पड़ा। पत्ते पर कूदते ही वह नदी में डूबने लगा। दूसरे ब्राह्मण ने उसे डूबते हुए देखा तो उसे याद आया, सर्वनाशे समुत्पन्ने अर्धं त्यजति पंडिता अर्थात जब पूरा सर्वनाश हो रहा हो तो बुद्धिमान व्यक्ति को चाहिए कि वह आधा छोड़ दे और आधा बचा ले। इसलिए उसने सोचा कि इसे दो भागों में काट देना चाहिए और उसने तेज धार के औजार से उस ब्राह्मण की गर्दन काटकर उसे धड़ से अलग कर दिया। पहला ब्राह्मण वहीं मर गया। अब तीन ब्राह्मण शेष रह गए। उन्होंने अपनी यात्रा जारी रखी। चलते चलते वे एक गांव में पहुंचे। गांव के लोगों ने उनका स्वागत किया और अपने घर पर भोज के लिए ले गए। सभी ब्राह्मण अलग-अलग घर में भोज के लिए गए। पहले घर में गए ब्राह्मण को सेमी परोसी गई। सेमी देख उसे याद आया, दीर्घसूत्री विनश्यति अर्थात जो मनुष्य दीर्घसूत्री या तंतु का प्रयोग करता है वह नष्ट हो जाता है। इसलिए उसने भोजन को नहीं छुआ और उस घर से भूखा ही निकल गया। दूसरे घर में गए ब्राह्मण को खीर पूरी परोसी गई। जब उसने कटोरे में फैलाव वाली चीज देखी तो उसे याद आया, अतिविस्तार विस्तीर्णं तद्भवेन्न चिरायुषम अर्थात फैलाव वाली वस्तु आयु कम करती है। इसलिए वह भी भोजन छोड़कर उस घर से भूखा ही निकल गया। तीसरे घर में गए ब्राह्मण को मालपुए परोसे गए। जब उसने उसमें छिद्रों को देखा तो उसे याद आ गया, छिद्रेष्वनर्था बहुली भवंती अर्थात छिद्रों से बुराई पनपती है। इसलिए वह भी भोजन छोड़ वहां से निकल गया। इस प्रकार तीनों मूर्ख ब्राह्मणों को भूखे प्यासे ही अपनी यात्रा करनी पड़ी। इससे उनकी जगहंसाई तो हुई ही, वे तीनों पछताए भी। शिक्षा। बुद्धि के बिना विद्या व्यर्थ है। आशा है आपको हमारी कहानी पसंद आई। ऐसी ही अच्छी कहानियों के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।